Press the bell icon on the YouTube app and never miss.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है jai hind reactions पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज की लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियो में आप देखेंगे सुमित जैन साहब को, जो कि एक जबरदस्त जियोपॉलिटिकल एक्सपर्ट है। वो है तो भारतीय मूल के, पर वो चाइना में रहते हैं और उनके स्पेशल गेस्ट होंगी पाकिस्तान के मशहूर पत्रकार और यूट्यूबर Aaliya Shah ji. और ये दोनों चर्चा करेंगे हमारे प्यारे देश भारत के ऊपर और खासकर भारत बांग्लादेश के रिश्ते और जो कुछ बांग्लादेश में हिंदुओं के साथ हो रहा है उस पर। तो ये वीडियो काफी इंपॉर्टेंट होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय भारत।
क्योंकि मैं जिस कंट्री में बैठा हूँ वहां से कई चीजें ऐसी हैं जो चलती हैं। न्यूज़ है, आपने तिल्ली की बात करी कि किसी ने तीली लगाई है। तिल्ली का ये चक्कर था कि वहां पे जब स्टूडेंट्स के प्रोटेस्ट हुए हैं तो जो आर्मी थी जो बॉर्डर के ऊपर म्यांमार के साथ, तो उसे हटाया गया था क्योंकि उन्हें कंट्री को बचाना था शेख हसीना को। तो वहां से रोहिंग्या को भेजा गया, स्टूडेंट्स के बीच में मिक्स किया गया और उसके बाद आग रोहिंग्या वालों ने लगाई, नाम बांग्लादेश के स्टूडेंट्स का लिया गया। ये बहुत सोची समझी एक चाल है जिसके कारण ये पूरा कबाल ने काम किया है। एनीवेज, ये और बा, बाकी चीजें बाहर आती रहेंगी। I will discuss those things also now separately. But जो जमात इस्लामी है, इसकी रूट्स तो पाकिस्तान में भी दिखती हैं। आपको लगता है कि वहां पर जब उन्होंने एक जिसको बोलते हैं कि एक कामयाबी हासिल कर ली, एक चलती फिरती गवर्नमेंट को घेर दिया, अब वो पाकिस्तान में वो आग नहीं आ सकती क्या? क्या यहाँ पर जो रेडिकलाइज लोग हैं, क्या वो अब एक्टिवेट नहीं होंगे कि वहां पे फतेह की है, अब यहाँ पर भी हम शरिया लेकर आएंगे?
बांग्लादेश के अंदर।
जो जमात इस्लामी वाले जो बांग्लादेश वाले हैं, तो उसकी जो रूट्स हैं वो तो आपको पाकिस्तान में भी दिखती हैं जमात इस्लामी वालों की। क्या वो अब यहाँ पर रेडिकलाइज होकर वहां पर फतेह देखने के बाद क्या पाकिस्तान में इसकी आग को स्प्रेड नहीं करेंगे?
अच्छा देखिए, जो पाकिस्तान में इस वक्त हालात है ना, जो जमात इस्लामी पाकिस्तान की है, रेडिकलाइज तो हैं, जो उनका शरीयत का और इस्लाम का जो नजरिया है वो वही है, लेकिन वो <laughs> जो जब प्रोटेस्ट करते हैं ना इलेक्शन में, एक तो वो कभी नहीं जीतते इलेक्शन में, उनको कोई वो बड़ी वो नहीं होता। जितनी भी रिलीजियस पार्टी है ना पाकिस्तान में, वो कभी इलेक्शन में नहीं जीतती। उनके जो आप प्रोटेस्ट देखेंगे, जो उनके जलसे देखेंगे, पिन ड्रॉप साइलेंस होगी और लाखों लोग होंगे और इतनी ऑर्गेनाइज्ड, लेकिन वोट नहीं पड़ता। इतने इतने पाकिस्तानी लोग जो है ना, हाँ हाँ, कोई भी पार्टी, वो तो कोई छोट जो चंद सीटें ले लेते हैं तो किसी बड़ी पार्टी के साथ मिलकर जो है वो आ जाते हैं। वो तो हमेशा कोई पार्टी उनको मिला लेती है तो आ जाते हैं। उन्होंने कभी उनकी ऐसा नहीं होता कि उनको वोट पड़े।
रिलीजियस पार्टी को वोट नहीं पड़ते वहां पे, वोट पड़ते हैं सियासी पार्टी को, जो तीन चार बड़ी पार्टी हैं, जिसमें पीपल्स पार्टी जो इस वक्त है मुस्लिम लीग नून और पीटीआई, that's it.
हम्म
तो इसलिए सियासत में उनका इतना रोल है कि वो किसी पार्टी के साथ मिलकर आते हैं, ये है। तो जहां तक बात है ना आग लगाने की, वो टी एल पी का काम है, वहां पर जमात इस्लामी का काम नहीं है। जो इस तरह के आपको कहना चाहिए कि वायलेंस वाले प्रोटेस्ट जो होते हैं, जैसे कि फ्रांस के खिलाफ कर दिया, जैसे सरतन से जुदा, कोई इस तरह का रिलीजियस जो वो टी एल पी है, that is not Jamaat Islami.
हम्म
तो जमात इस्लामी जो वहां पर है ना इंडिया में और पाकिस्तान में, वो काफी फर्क है इसमें, इन दोनों में। लेकिन नैरेटिव और कॉन्सेप्ट एक ही हैं, दोनों के नजरियात एक ही हैं।
लेकिन आलिया जी, जैसे नजरिया वही है, मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि मुझे उसकी दस्तक थोड़ी सी भारत में दिखनी शुरू हो गई है। जैसे असम में कई जमात इस्लामी वालों ने बोलना शुरू कर दिया कि जैसे बांग्लादेश में हमने तख्ता पलट किया है, अभी हम भारत में भी करेंगे और असम से और नॉर्थ ईस्ट से शुरू करेंगे, बांग्लादेश से, सॉरी वेस्ट बंगाल से शुरू करेंगे। यानी कि उन्होंने अगर भारत में ये नैरेटिव शुरू कर दिए, पाकिस्तान उसमें से अछूता कैसे रह सकता है?
पाकिस्तान में तो ऑलरेडी ये नैरेटिव चल रहा है। पाकिस्तान में तो इमरान खान ने कहा था तीन टुकड़े। इमरान खान ने गिरफ्तारी से पहले क्या कहा? वो तो जो खान की पार्टी है, पीटीआई है, वो ये कह रही है कि हम जो इलेक्शन जीते हैं, एक प्राइम फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर को जेल में डाला हुआ है, ये नहीं होने दिया जाएगा, और मासिव जो सपोर्ट है मासेस की, वो उस पार्टी के साथ है, खान की पार्टी के साथ है, खान के साथ है, वो, वो ये कह रहे हैं। तो ये जो ये जो नारा उठता है ना, ये जमात इस्लामी की तरफ से नहीं उठता वहां पर, ये वाला जो आप बात कर रहे हैं वो है पीटीआई। सिर्फ पार्टी चेंज कर लें, बाकी वही है।
ठीक है, से वही है। तो सर मुझे ये बताइए कि जो जो एक्सपोजिंग हम ये बोलते हैं कि जो बांग्लादेश में सिचुएशन है, उसके रेपरकशन कहीं ना कहीं पाकिस्तान में भी होंगे, कहीं भारत में भी होंगे। भारत के लिए कितना बड़ा खतरा है बांग्लादेशी सिचुएशन का?
देखिए, भारत के लिए तो इसलिए इसलिए बहुत बड़ा खतरा है कि देखिए भारत एक बहुत ही स्मूथली चल रहा था, स्पीडीली आगे बढ़ रहा है और उसकी इकोनॉमी बहुत जबरदस्त जा रही है, फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी है। वो कह रहे हैं, मोदी साहब ने ये कहा है कि थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी मैं अपनी इस टर्म में बनाऊंगा। अब इस सब को देखते हुए जब एक नेबरिंग कंट्री में एक आग लग जाए जिसका इतना लंबा बॉर्डर आपके साथ मिलता हो, ठीक है, और वहां पर जो है आप लोग वहां से आ सकते हैं आपकी तरफ, आपकी कंट्री के अंदर, वहां पर अगर आग लगी रहती है और देखिए ना हालात कितने उनके साथ, रिलेशंस कितने अच्छे थे शेख हसीना के साथ, कितने बड़े बड़े आपके कॉन्ट्रैक्ट्स हुए। अभी जो वहां की पोर्ट का एक ऑपरेशनल सिस्टम जो है इंडिया को दिया गया, चाइना और भारत के बीच ये राइवलरी चलती थी कि हसीना के साथ कौन ज्यादा करीब है, किसको ज्यादा एग्रीमेंट्स मिल रहे हैं, कौन, ये सब चलता रहा ना। तो अब एक तो वो वाली गवर्नमेंट जो कि जिसका इंडिया के साथ बहुत अच्छा ताल्लुक था, हसीना तो अ, उन्होंने अपनी जवानी वहीं पर गुजारी, ठीक है, और बांग्लादेश बनाने में जो है वो इंडिया का रोल है और इंडिया इसको एक्सेप्ट भी करता है, ठीक है। तो इस सब में वो कंट्री में अगर कोई ऐसी गवर्नमेंट आ जाए जो कि एंटी इंडिया हो, या जैसे अगर खालिदा जिया की पार्टी आती है तो जमात इस्लामी आती है अगर वहां पर शेख हसीना को, मुझे नहीं लगता कि वो जाके <laughs> इलेक्शन लड़ सकती हैं जो वो कह रहे हैं, मतलब वो तो गिरफ्तार हो जाएंगी फौरन। उनके बेटे का हो सकता है, मुझे नहीं पता, लेकिन क्या अवामी लीग जो है वो वहां पर जाके, तो फिर जो ज्यादा चांसेस हैं हुकूमत में आने के वो वही वाली पार्टी के हैं जो इस वक्त नजर आ रही है वहां पे, खालिदा जिया और वो जो कि प्रो पाकिस्तान है लेकिन वो प्रो इंडिया नहीं है। तो खतरा तो बहुत बड़ा है इंडिया के लिए आ, कि उसकी एक तो ये कि मतलब तरक्की स्लो मैं नहीं समझती, लेकिन देखिए ना ऐसा नहीं होता <laughs> जो होती है ना शतरंज की बाजी, उसके ऊपर जितने भी बादशाह से लेकर कोइन तक और मोहरे और प्यादे और व्हाटएवर जो जो होता है ना, उसने अपनी अपनी चालें होती हैं। किसी को एक को मात होती है तो थोड़ी देर के बाद हो सकता है कि वो भी अगले को मात दे दे, तो नोबडी नोस के आगे क्या होता है।
बिल्कुल ठीक है। लेकिन देखिए, एक last question, according to you, you know that जो वहां से रेडिकलाइज लोग हैं वो भारत में आ रहे हैं, बहुत तरह तरीके से उन्होंने स्प्रेड करना शुरू कर दिया भारत के अंदर, वो बेशक रोहिंग्याज हों, बेशक वो बांग्लादेशी हों। According to you, because you come from that country also, like Pakistan में भी आपने रेडिकलाइजेशन को देखा है, what do you think is the ultimate solution to control these things and you know keep your country safe?
देखिए सोल्यूशन तो बांग्लादेश से, अगर आप असल में तो सोल्यूशन मैं नहीं बता सकती बांग्लादेश का, ना ही मुझे बताना चाहिए, क्योंकि ये तो उनके अंदर का मामला है ना। आ, वहां के जो स्टूडेंट्स हैं उन्होंने वो तो ये कह रहे हैं कि हमने उन्होंने किया है, वो तो इसको इनकलाब समझ रहे हैं ना। हमारे नजदीक, मेरे नजदीक के अब तरक्की अगर वैसी ही होती रहेगी फिर तो इनकलाब है, लेकिन कैसे होगी, बांग्लादेश ना बन जाए कहीं बांग्लादेश से। तो मसला ये है कि आ, उनके जो स्टूडेंट्स हैं वो तो ये कह रहे हैं कि उनकी उमंगों के मुताबिक, उनकी पसंद के मुताबिक जो हुकूमत बने जैसे वो चाह रहे हैं तो वो होगा, वो उसको सही समझ रहे हैं। और आ, अब जैसा कि इस वक्त इंटरिम गवर्नमेंट जो बनी है उसके अंदर तमाम स्टेक होल्डर्स मौजूद हैं, स्टूडेंट्स भी हैं, जितने भी वहां पे विंग्स हैं वो मौजूद हैं। मोहम्मद यूनुस की कोशिश ये है कि वो सबको जो है वो मिलाकर करें। अगर तो अगली जो गवर्नमेंट है इलेक्शन के बाद वो भी वैसी ही बनती है तो फिर हो सकता है कि सभी जो हैं वो मिलकर उसको चलाएं ताकि तरक्की हो सके। लेकिन अगर तो वहां पर इस्लामिस्ट गवर्नमेंट आ जाती है तो फिर उनको ये देखना होगा कि बाकी तो सब कुछ बात की बात है, लेकिन क्या वो इकोनॉमी को उसको बरकरार रख सकेंगे और इकोनॉमी नीचे तो नहीं चली जाएगी बहुत ज्यादा, क्योंकि अगर इकोनॉमी सबसे बड़ा उनके लिए सवाल और सबसे बड़ा इस वक्त जो नई गवर्नमेंट जब आएगी तो उसके लिए जो उसके सर पर बहुत बड़ा पहाड़ होगा वो ये होगा कि हमने हसीना की गवर्नमेंट की तरह कम से कम इकोनॉमी वहीं पर रहे, अगर ऊपर ना जाए, क्योंकि नीचे जाएगी तो लोग कहेंगे ये देख लो एक ही गीत है।
तो ये है, मैं देखें एक आउटसाइडर अगर उनको ये बताएगा तो ये गलत बात होगी ना, वो माइंड कर सकते हैं कि भाई हमारा मामला है। लेकिन मुझे तो मैं समझती हूँ कि आ, सभी जो लोग हैं वो कोई ऐसा होना चाहिए सोल्यूशन इसका जिसमें सभी शामिल हों और ना तो इंडिया को कोई एतराज हो, ना यानी कि नेबरिंग कंट्रीज जो हैं ना उनको कोई प्रॉब्लम हो, ना वो ये कह सके कि देखिए ये जो आपने किया इससे तो तशद्दुद बढ़ेगा, ये तो हमारी तरफ आएगा, और ना ही कोई और कंट्री इस तरह का है, और उसके अंदर के जो लोग हैं वो भी कहें कि हाँ ठीक है, हमें कबूल है, एक्सेप्टेबल है।
हाँ जी, बिल्कुल सही कहा आपने। And this is the reason I really appreciate the way you do analysis. I हमेशा ही अप्रिशिएटिव रहा हूँ यू और जो आपकी पकड़ है, बड़ी बैलेंस वे से आप एक्सप्लेन करती चीज़ों को। Thank you so much. आज इसको यहीं पे खत्म करते हैं। Will continue this show and I hope next time you will not disappoint by giving me a long date. So thank you so much for joining today and see you very soon.
Thank you very much Sumit ji, बहुत शुक्रिया आपका, thanks a lot, नमस्कार कि आपने मुझे बुलाया, thanks a lot.
Thank you.
दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह सुमित जैन साहब और आलिया शाह जी का ये पूरा डिस्कशन और उनकी बातें आपको काफ़ी पसंद आई होंगी और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा। बस हम यही कहना चाहेंगे, हम सबका सपोर्ट, हम सबका साथ बांग्लादेश में रह रहे हिंदुओं के साथ है। तो आशा करता हूँ वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। और एक बार फिर चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपको इसी लेटेस्ट इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी ज़बरदस्त वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।